हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं देख सकता हूं ईशा कल्ला से लेके पारुल कुमारी से लेके तन्मय बेमल से लेके सुबोधीप ब्रह्मचारी सभी आ चुके हैं। सभी को गुड इवनिंग है, सभी का स्वागत है आपका प्यारा चैनल Digital Tyari आपके साथ। क्या बात, क्या बात, क्या बात दोस्तों, हम आ चुके हैं लाइव यहाँ पे और आप भी हैं लाइव हमारे साथ। इंग्लिश की क्लास है हमारी और ये जो इंग्लिश की क्लास है मज़ेदार एक क्लास है, कहीं इसे मिस नहीं करनी है आपको। मेरी अगर आवाज़ आप तक पहुंच पा रही है तो जल्दी से एक छोटा सा प्रयास कीजिए, बिना किसी विलंब के मुझे हेलो लिख दीजिए, गुड इवनिंग लिख दीजिए, जय श्री कृष्णा लिख दीजिए, जो आप लिखना चाह रहे हैं वो लिख दीजिए, लेकिन लिख दीजिए जिससे कि मुझे पता चल चुके चल जाए कि आप आ चुके हैं। मैं देख पा रहा हूं दोस्तों ईशा कल्ला, पारुल कुमारी, तन्मय बेमल अगर मेरी आवाज सुन रहे हैं, सुबोदीप ब्रह्मचारी भी आ चुके हैं। SSC के 500 से अधिक मोस्ट इंप्रेशन की लाइव क्लास यहाँ पे है दोस्तों। किसी भी प्रकार की अगर शेयरिंग आप करना चाहें तो अभी के अभी लोगों को कर दें, बता दें कि ये क्लास शुरू हो चुकी है, बता दें कि इतनी शानदार एक क्लास शुरू हो चुकी है, कोई भी मिस ना हो दोस्तों, कोई भी विद्यार्थी, कोई भी फ्रेंड आपका मिस ना हो, बस ये कोशिश रहे आपकी। मेरा प्रयास यह है कि बढ़िया से बढ़िया एक क्लास आपके लिए हो और मैं चाहता हूं कि जितने आगे आप शेयर कर सकते हैं, जितने लोगों को आगे बता सकते हैं, अभी बिना विलंब किए बता दीजिए। एक बहुत ही बहुत ही प्यारी क्लास हम लोग यहाँ पे लेके आए हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। क्या बात है, क्या बात है, ईशा कल्ला ने हाय लिख दिया है, मतलब अब जागृत हो चुकी है हमारी क्लास। जितने भी जागृत विद्यार्थी हैं उन सभी को सादर नमस्कार, आप सभी का सादर अभिवंदन अभिवादन आपकी इसी प्यारी क्लास पर, जहां पे मैं श्रेयांश कोठारी बहुत ही शानदार एक क्लास की शुरुआत अभी कुछ देर में करने वाला हूं। अगर अभी तक भी आपके मित्रों को नहीं बताया है तो अभी बता दें कि बहुत ही बहुत ही प्यारी एक क्लास हम लोग यहाँ लेके आए हैं। आपके सभी मित्रों को ये बात पहुंच जानी चाहिए कि लाइव क्लास है दोस्तों, इंग्लिश की एक बेहतरीन क्लास जो कि सीधा आपके साथ हम लाइव यहाँ पे करेंगे। पारुल कुमारी ने मुझे हेलो लिखा है तो आपको भी हेलो है पारुल कुमारी। अगर ये आगे सभी को नहीं पहुंचाया है लिंक तो जरूर पहुंचा दें। प्रणाम गुर्जर, परम गुर्जर, आपका भी स्वागत है अगर आपकी पहली क्लास है। चलिए बहुत ज्यादा समय बर्बाद नहीं करते हुए आज की इंग्लिश की क्लास पर मेरी आवाज आप तक पहुंच रही होगी। लाइव क्लास है Digital Tyari पर SSC 500 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर 46 है आपके सामने। आपके लिए एक डायरेक्शन भी दे रखा है, क्वेश्चन आपको करना है। देखें आप में से कितने लोग कह रहे हैं। Telegram वाले चैनल पर शेयर कर दीजिए सर। बिल्कुल पारुल कुमारी अभी कर देते हैं, आपने कहा है तो आ, हम बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे वो बात जो आपने कही है। लेकिन जितने भी सारे लोग मेरे साथ जुड़ चुके हैं, जल्दी से जल्दी एक काम करिए, बाकी सभी को जो आपके मित्रगण हैं, आपके जो फ्रेंड्स हैं, उन सभी को बता दीजिए कि बहुत ही बहुत ही शानदार एक क्लास अभी बिल्कुल आपके सामने एकदम लाइव शुरू हो चुकी है। अगर जहां कहीं भी हैं आप, अभी के अभी सभी के सभी को बता दीजिए इतनी बढ़िया क्लास के लिए। Telegram वाले चैनल पे मैंने पारुल कुमारी कर दिया है, धन्यवाद है आपका। क्वेश्चन आपके सामने है, इसको बिल्कुल भी मिस ना करें। ये अगर मिस कर रहे हैं तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन आपके सामने है, अभी के अभी बता दें लोगों को, अभी के अभी पहुंचा दें एक संदेश कि क्लास शुरू हो चुकी है हमारी, जो मिस नहीं करनी है हमें। क्वेश्चन का आंसर अभी तक किसी का आया नहीं है। Very good evening Vivek Kumar, Bhavesh Kansara ने अपना आंसर दे दिया है। नरपत सिंह को खम्मा गणी है। प्रिया पटेल हेलो कह रही हैं और हेलो है आपको प्रिया, कैसी हैं आप प्रिया? जल्दी से जल्दी आंसर दीजिए। एक ही आंसर अभी तक मेरे पास पहुंच पाया है भावेश कंसारा का। बाकी सारे मित्रगण जो भी हैं जहां भी हैं, जल्दी से जुड़ जाएं और आंसर देने के लिए तैयार हो जाएं। कहीं क्लास मिस नहीं करनी है आपको। नरपत सिंह ने अपना आंसर डी फॉर दिल्ली दे दिया है। देखें बाकी सारे लोग क्या दे रहे हैं। जल्दी से आंसर दीजिए, जल्दी से लिंक को शेयर करिए, जल्दी जल्दी ये काम करिए जिससे कि हमारी क्लास एकदम सुचारू रूप से शुरू हो जाए, किसी प्रकार का व्यवधान इसमें ना पड़े। लाइव है और लाइव ही शेयर करनी है। अंग्रेजी की ये प्यारी सी क्लास अगर आप अभी देख पा रहे हैं, पारुल कुमारी ने सी दिया है, तो मेरे पास दो आंसर आए हैं दोस्तों, एक सी है और एक डी है। मुझे लगता है कि अभी इस क्वेश्चन के लिए आ, समय नहीं बर्बाद करना चाहिए। आ, जैसा भी मैं लग रहा हूं, बिल्कुल आप ही का मित्र, आप ही का टीचर श्रेयांश कोठारी ही हूं और मैं एक बहुत ही प्यारी सी क्लास लेके आया हूं। <coughs> दोस्तों आपको कहा गया है इस क्वेश्चन को लेके कि आपको एक लेबल्ड सेट दे रखे हैं, इन चारों ऑप्शन में से ही आपके उत्तर हैं। तो उत्तर आपके सामने है, आपको तो चूज करना है best out of these four. देखो एक चीज मुझे समझ आ रही है पढ़ते हुए से, शायद आपको भी आ रही होगी कि स्वामी दयानंद के बाद ही पी आएगा, यानी कि आर और पी कनेक्टेड हैं। क्या आपको भी ऐसा लग रहा है? Swami Dayanand Saraswati is remembered with reverence. दोस्तों एक बहुत ही प्यारा वर्ड है, आप सभी अपनी कॉपी में नोट कर लें अभी के अभी। रेवरेंस जो शब्द है इसका अर्थ होता है आदर सम्मान। रेवरेंस अगर अभी तक आपने ये वर्ड नहीं पढ़ा था तो कृपया अभी के अभी लिख दीजिए। लकी प्रोडक्शन आ चुके हैं, सुबोदीप आप कैसे हैं? विवेक कुमार को R S P Q answer दिया, ईशा कल्ला ने डी दिया है, वंशिका अग्रवाल ने डी दिया है, तो डी और सी में ज्यादा लड़ाई है। तो, अ, श्रीपद जोशी को भी गुड इवनिंग है। आज का पहला वर्ड हमारे सामने आया है, कॉपी में अभी के अभी लिखेंगे। रेवरेंस का मतलब है आदर, आदर का मतलब है रेस्पेक्ट, रेस्पेक्ट का मतलब है सम्मान। तो आदर सम्मान के लिए एक बहुत ही प्यारा शब्द हमारे पास आया है रेवरेंस, अगर आपको नजर आ रहा है तो। तो रेवरेंस अपनी कॉपी में लिख दें। अफेक्शन यानी लगाव, हिंदी में कहते हैं लगाव हो जाना, प्यार हो जाना, अफेक्शन यानी लगाव है। तो ये दो नए शब्द हैं आपके लिए। Among the social reformers of the nineteen century, 19वीं शताब्दी के जितने भी थे, स्वामी दयानंद सरस्वती को बड़े आदर सम्मान और लगाव से देखा जाता है, याद किया जाता है। आप नोट कर सकते हैं दोस्तों, इज प्लस रिमेंबर्ड, ये पैसिव वॉइस है। पैसिव वॉइस का मतलब है स्वामी विवेकानंद दयानंद कुछ नहीं कर रहे हैं, उन पर कार्य किया जा रहा है, ऐसा बताया जा रहा है। और इसके बाद ही raised his voice against idol worship. I D O L, idol का मतलब होता है मूर्ति और वर्शिप का मतलब है पूजा। सो मूर्ति पूजा के खिलाफ उन्होंने एक आवाज उठाई थी। तो ही किसके लिए आया है दोस्तों? स्वामी दयानंद सरस्वती के लिए। यानी आर और पी एक साथ आएंगे, ये मुझे तो नजर आ रहा है, आपको भी आ रहा है क्या? People are generally very open and accept social changes with a positive attitude. India is a country which respects spiritualism much more than materialism. मुझे ऐसा लगता है दोस्तों, आर और पी को अगर मैं चेक करूं तो यहां पे आर एस पी आया है, यहां आर पी के बाद आया है जो कि पॉसिबल नहीं है, यहां भी आर एस पी आया है। यही एकमात्र ऐसा है जिसमें आर और पी साथ में आया है। आप खुद देख सकते हैं दोस्तों, इंडिया से शुरू किया मैंने और इंडिया के लोगों के बारे में बात करी और फिर स्वामी विवेकानंद और इसके बारे में बात कर ली। तो इसका आंसर जिन जिन लोगों ने एस क्यू आर पी दिया है, चूंकि आर और पी एक साथ आएगा, बहुत दिन बाद आपकी क्लास हो रही है, बिल्कुल मुझे मालूम है। कबीर गोदारा पैसिव वॉइस कह रहे हैं, मूर्ति नहीं मूर्ति इसे कहते हैं, और S Q R P is the final answer, last answer. Kabir Godara बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो, आ, यहां पे आपके सामने इसका आंसर आ चुका है। आपको रीजन समझ में आना चाहिए, क्योंकि आप अगर ध्यान से देखें और कुछ ना भी समझें, पूरे चार लाइनों के बीच में आर और पी आपस में कनेक्टेड है, ये बहुत क्लियर नजर आ रहा है। आर और पी के बीच में एस नहीं आ पाएगा, ये बहुत क्लियर है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी। क्या ये समझ आ गया आप लोगों को? मैं लिए चलता हूं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 47 आपके सामने है दोस्तों। बहुत ही आनंद आ रहा है, जितने सारे लोग जुड़े हैं उन सभी का नमस्कार, उन सभी का स्वागत है। जितने नहीं जुड़े हैं उनको जोड़ने का प्रयास किया जाए।
मैं यहीं पे हूं, आप लोगों के सामने हूं, क्वेश्चन भी आपकी स्क्रीन पर है, मेरी आवाज लगातार चल रही है। बस मैं एक ही चीज चाहता हूं कि अगर आप हो सके तो आगे से आगे लोगों को शेयर करिए, लाइक करिए अगर आपको पसंद आता है तो। कई सारे स्टूडेंट कह रहे हैं बहुत दिनों बाद नजर आए। दोस्तों बहुत सारी याद आ जाती है आप लोगों की, तो मैं जल्दी ही आ जाता हूं। प्रिया पटेल यस सर कह रही है, मतलब उनको समझ आ गई है ये बात। बहुत अच्छे से कुछ क्वेश्चंस हैं दोस्तों, बहुत ही प्यार से संजोए गए, लव एंड अफेक्शन के साथ बनाए गए ये क्वेश्चंस आपके लिए हैं। डिस्क्रिप्टिव ऐसे स्मृति विराज मैं जल्दी आपको दे दूंगा। तन्मय बेमल ने एक आया, क्लासेस रेगुलर लीजिए गुरुजी। बिल्कुल सुबोदीप, कुछ काम से मैं बाहर था, अब मैं आ चुका हूं, अब बिल्कुल रेगुलर रहूंगा, कोई तरह की छुट्टी नहीं लूंगा। मोहम्मद फैज ने एक आंसर दिया है आर एस पी क्यू। देखें बाकी लोग क्या आंसर देते हैं। एक आंसर आया है तन्मय बेमल का ए, नरपत सिंह का ए और मोहम्मद फैज का आंसर आया आर एस पी क्यू। तो अब देखें कितने लोग सही देते हैं और कितने लोग गड़बड़ घोटाला करते हैं। सर वीडियो फंस रहा है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। क्या मैं नजर आ रहा हूं आप लोगों को? आ, बहुत आराम से अच्छे से देखिए, मैं नहीं चाहता कि मैं बीच में आऊं आपके और क्वेश्चन के बीच में। नरपत सिंह ने पुनः ए का आंसर दिया है। क्वेश्चन आपके सामने है, मैं भी आपके सामने हूं, जल्दी से आंसर दीजिए, मजा ही आ जाएगा। सीपीओ एसआई मेंस के लिए कुछ टॉपिक बिल्कुल जल्दी बता देंगे आपको। नितिन नायक ने भी आरएसपीक्यू दिया है, तो दो आंसर आरएसपीक्यू के हो गए। एसपीआरक्यू यानी कि ए, तो ए और डी में कश्मकश है, ए और डी में लड़ाई है। बहुत सारे लोग ए की तरफ हैं, बहुत सारे लोग डी की तरफ हैं, और जो आए नहीं है उनको बुलाने का काम आप ही लोगों का है। जल्दी से बुला दीजिए उन सभी विद्यार्थियों को जो अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं। प्रिया पटेल डबल ए कह रही हैं, पारुल कुमारी सी कह रही हैं। I am new, कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप नए हैं तो भी आपका स्वागत है। पीयूष वर्मा, डेफिनेटली आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। गुरुजी नमस्ते। नितिन नायक आपको भी नमस्ते, नमस्कार। खूब आप आगे बढ़ें, उन्नति करें, प्रगति करें, हमारी शुभकामनाएं, मंगल कामनाएं सदा आपके साथ हैं। आंसर दीजिए तो मजा आ जाएगा, फॉर श्योर मजा आ जाएगा। जितने अच्छे स्टूडेंट होंगे, होंगे हमारे साथ, उतनी ही अच्छी क्लास हम लेने वाले हैं। जितने सारे विद्यार्थी आपके आपसे जुड़े हैं, जो भी ब्रॉडकास्ट ग्रुप, जो भी ग्रुप में आप जुड़े हैं, उन सभी को ये लिंक अगर शेयर कर देंगे, और शेयर करना बहुत ही आसान है, जहां आप मेरा वीडियो देख रहे हैं वहीं पे एक शेयर का ऑप्शन है, बस उसी को व्हाट्सएप में सभी के साथ शेयर कर दें।
डेफिनेटली आनंद आ जाएगा, मजा ही आ जाएगा। चलिए, मुझे लगता है कि इस क्वेश्चन के लिए बहुत ज्यादा समय हमने ले लिया है, अब चलते हैं सीधा आंसर पे। कुछ लोगों का ए आ रहा है, गुरुजी ये क्लास कोस्ट गार्ड के लिए भी है क्या? देखिए, अगर वहां पे इंग्लिश आती है और वहां पे अगर इंग्लिश में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं तो फॉर श्योर ये वहां पे आपको हेल्प करेगी। चलिए मैं दिखाता हूं आपको कि क्या है हमारे को करना। देखिए दोस्तों, फॉर that we need, मुझे ऐसा लगता है फॉर that वाला पार्ट तो शुरुआत में नहीं आएगा। So the need of the hour ये भी शुरुआत में नहीं आएगा। When we talk of investing in education, a question arises as to what kind of education needs to be given to the youngsters. देखिए बहुत अच्छी बात है, यहां से ऐसा प्रतीत हो रहा है, ऐसा लग रहा है, कंफर्म तो नहीं कह सकते, ऐसा लग रहा है कि शुरुआत आर से होनी चाहिए। हिंदी क्या है वो देखिएगा, ये कह रहा है कि जब भी हम इन्वेस्ट करते हैं, हम बात करते हैं कि एजुकेशन में इन्वेस्ट करें, एजुकेशन में जब भी पैसा लगाने की बात हम करते हैं, अ क्वेश्चन अराइजेस, एक प्रश्न उठता है as to what kind of education needs to be given to the youngster. Youngster यानी जो आज की यंग जनरेशन है उसको किस तरह की एजुकेशन देनी चाहिए हमें। फिर ये कह रहा है our aim is to evolve not only an affluent society but an egalitarian, just, humane and compassionate society. Egalitarian का मतलब होता है जैसा इंसान है वैसी बात करें, ह्यूमेन हो और कंपैशनेट सोसाइटी हो, एक दूसरे के बीच में सौहार्दपूर्ण रहे। So the need of hour, आप देख सकते हैं हमें ये देखना पड़ेगा कि for that we need people who possess not only high skills but high values. देखिएगा एस में कुछ ऐसे शब्द लिखे हैं जो क्यू से कनेक्टेड हैं, अगर आप ध्यान से देख पा रहे हैं तो, सॉरी पी से जुड़े हुए हैं, अगर आप ध्यान से देख पा रहे हैं तो। यहां हम कह रहे हैं ह्यूमेन हो, कंपैशनेट हो, अफ्लुएंट सोसाइटी बनाने के लिए हमें क्या चाहिए। अफ्लुएंट सोसाइटी यानी बहुत अच्छी सोसाइटी, अच्छे घराने वाली सोसाइटी। लेकिन हम यहाँ पे क्लियर कहना चाह रहे हैं कि वो ह्यूमन बीइंग हो, लोगों को समझते हो, आपस में सौहार्द रखते हो, कंपैशनेट हो एक दूसरे के प्रति। और ऐसा करने के लिए हम ये कह रहे हैं कि ऐसे लोग चाहिए जो न केवल हाई स्किल्स रखते हो बट हाई वैल्यूज भी रखते हो मान सम्मान के लिए। और इसलिए मैं कहना चाह रहा हूं कि need of hour is not only skill based education but also value inspired and value based education. So आपको ये नजर आ रहा है दोस्तों, पी से क्यू नजर कनेक्टेड है, एस से आर कनेक्टेड है और आर से पी, तो इसका आंसर हो जाएगा आर एस पी क्यू। इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों आर एस पी क्यू। सबसे पहले आर आएगा, आर से एस कनेक्टेड है, एस से पी कनेक्टेड है, पी से क्यू कनेक्टेड है। सारे वर्ड्स आपस में देखें दोस्तों। लाइक एंड शेयर करो वीडियो को सभी। बिल्कुल नितिन नायक सही कह रहे हैं, आप सभी ये कहना माने। निर्देश को भी प्रणाम है और बहुत सारा आप आगे बढ़ें, खूब खुश रहें, आगे वृद्धि करते रहें, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है। आर एस पी क्यू बिल्कुल फाइनल आंसर रहे हैं, पक्का कह दिया था। अजय मीणा ने कुछ कहा था फिर चले गए थे, बाकी सगला रास्ते में है, आवे है। तो नरपत सिंह थोड़ा जल्दी बुलाओ, सेका बुलाओ। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे दोस्तों। यहां आपको नहीं नहीं तो भी पांच वर्ड तो नए सीखने को मिलेंगे। जल्दी से मोबाइल की डिक्शनरी निकालें। मेरा इंग्लिश बहुत वीक है बट आपकी क्लास देखते देखते कुछ जान पा रहा हूं। मैं बता रहा हूं आपको, आप लगातार हमारे साथ जुड़े रहें, मजा ही आ जाएगा, किसी प्रकार का तकलीफ नहीं होने देंगे। कोशिश है कि इंग्लिश की प्रॉब्लम अब प्रॉब्लम नहीं रहेगी। बस आगे से आगे शेयर कर दें दोस्तों, जितना ज्यादा लोगों को बीच में शेयर करेंगे उतना मजा आ जाएगा। सुबोधी ब्रह्मचारी आर एस पी क्यू बिल्कुल परफेक्ट आंसर था, वो क्वेश्चन आर पी एस क्यू था शायद, ऐसा कुछ जो भी था। अब नए क्वेश्चन पे आ चुके हैं। Ram was married to Sita, Ram was married with Sita, both are correct और रॉन्ग। विवेक कुमार आपको आराम से बता दी जाएगी ये बात। एक्चुअली आमतौर पे कहा जाता है फिडिलिटी, एक वर्ड बताया है पीयूष वर्मा ने, फिडिलिटी इसका आंसर बता रहे हैं पीयूष वर्मा। नरपत सिंह ए कह रहे हैं, देखें क्या लोग क्या कहना चाह रहे हैं, जल्दी से आंसर दीजिए। सभी को आगे से आगे बता दीजिए कि बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही शानदार एक क्लास सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए। आगे से आगे लोगों तक शेयर करें दोस्तों इसका लिंक। जब तक लिंक शेयर नहीं करेंगे SSC का धमाका कैसे पाएंगे, और जब तक SSC का धमाका नहीं पाएंगे तब तक आप आगे कैसे बढ़ पाएंगे। तो मेरा सजेशन है आप सभी लोगों से आगे से आगे शेयर करें और आंसर दें दोस्तों, नए वर्ड्स आपको सीखने को मिलेंगे। पारुल कुमारी ने ए कहा है, ईशा कल्ला ने ए कहा है, विवेक कुमार ने ट्रेजन कहा है, तन्मय बेमल ने ट्रेजन कहा है, पीयूष वर्मा अब ट्रेजन कह रहे हैं, पहला आंसर उन्होंने बदल दिया है। आई थिंक क्वेश्चन उन्होंने ध्यान से पढ़ लिया है। चलिए तो मैं लिए चलता हूं आपको इसके आंसर पे। दोस्तों आपको कहा है कि मोस्ट अप्रोप्रिएट एंटोनिम चाहिए। एंटोनिम को हिंदी में कहते हैं विलोम शब्द। तो हमें एक ऐसा शब्द चाहिए जो विलोम हो। दोस्तों पहले इन शब्दों के मीनिंग अगर आप देखना चाहें, कॉपी खोलिए और लिख दीजिए दोस्तों, ये सारे मीनिंग मैं आपके लिए लेके आया हूं। पहला वर्ड है loyalty, the state of being faithful, यानी कोई इंसान लॉयल कब है? जब वो वफादार है। लॉयल्टी का मतलब होता है वफादारी। तो पहला शब्द है दोस्तों वफादारी।
दूसरा वर्ड है treason, the crime of betraying one's own country, धोखा देना। ट्रेजन एक वर्ड है, ऐसा एक क्राइम है। बिट्रे यानी धोखा देना अपनी खुद की कंट्री को, स्वयं के देश के साथ धोखा करना, देशद्रोह इसे कह सकते हैं आप लोग। फिडेलिटी का मतलब होता है फेथफुलनेस टू वंस ड्यूटीज, आप जो कार्य कर रहे हैं उसके प्रति बहुत वफादार रहना। फेथ का मतलब होता है विश्वास, अ रिलीजियस बिलीफ सिस्टम, विश्वास करना कोई चीज पर, कोई धर्म पर, कोई भी धार्मिक चीजों पर विश्वास। और ट्रस्ट भी वही होता है दोस्तों, कॉन्फिडेंस इन और reliance on the same person. तो दोस्तों ट्रस्ट हो गया, फेथ हो गया, फिडिलिटी, आप देख सकते हैं तीनों के मीनिंग के अंदर कहीं ना कहीं फेथ, बिलीफ और फेथ आ रहा है। यही एकमात्र धोखा देने वाली बात कर रहा है। तो नए वर्ड्स आपने सीखे दोस्तों यहाँ पे पांच, और पांचों वर्ड्स के मीनिंग आपको बताए। तो डेफिनेटली चंदन कुमार ने कहा है, भोपाल राणा ने कहा है, पारुल कुमारी, अजय गाडियल, सभी लोग जो कह रहे हैं बिल्कुल सही है। ट्रेजन इसका विलोम यानी कि विपरीत शब्द हो जाएगा। अगले शब्द की तरफ हम आ गए हैं दोस्तों, नए वर्ड्स मैं लिखवा रहा हूं, नए वर्ड्स के मीनिंग मैं बता रहा हूं। इससे ज्यादा आपको क्या चाहिए दोस्तों, बस लगातार जुड़े रहें और नए शब्द सीखते रहें। बहुत ही सिंपल सा एक क्वेश्चन, बहुत ही आसान सा एक क्वेश्चन आपके सामने है। देखें इसका आंसर क्या होगा। 47 का आंसर डी होगा, बिल्कुल ऐसा हो सकता है। 47 तो आंसर चला गया है, 49 कर रहे हैं हम लोग। जल्दी से आंसर दीजिए। बहुत ही प्यारे छांट छांट के अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेके आया हूं। पीयूष वर्मा ने ओल्ड आंसर दिया है, ये तो बहुत सिंपल है, बिल्कुल मेरा भी ऐसा मानना है कि बहुत ज्यादा सिंपल है, बहुत ही ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है। आ, भोपाल राणा सी कह रहे हैं, पारुल कुमारी सी कह रही हैं, नमन प्रकाश आ चुके हैं, वो भी ओल्ड कह रहे हैं। आ, अद्रिजा नाग आंसर डी कह रहे हैं। डी क्यों कह रहे हैं अद्रिजा नाग, मुझे नहीं समझ आ रहा है। चंदन सी कह रहे हैं, मुझे लगता है सिंपल सा क्वेश्चन है। आ, इनके मीनिंग आपको एक बार बता दूं, वैसे आ, मुझे लगता है शायद कोई भी ऐसा वर्ड नहीं था जो बहुत ही अलग रहा हो। नोवेल का मतलब होता है नया। देखिए दोस्तों, नोवेल के दो मतलब हैं, एक होता है नया और एक होता है उपन्यास। ये दो शब्द हैं, उपन्यास और नया। दोस्तों फ्रेश का मतलब है न्यूली प्रोड्यूस यानी कि नया, न्यू का मतलब होता है रिसेंटली मेड और क्रिएटेड, वो भी नया। ओल्ड होता है पुरानी एज का, पुराने टाइम का, अर्लियर टाइम का, यानी पुराना। और ओरिजिनल होता है रिलेटिंग टू द ओरिजिनल या बिगनिंग, शुरुआत वाला। हमें कहा गया था अप्रोप्रिएट एंटोनिम फाइंड आउट करना। एंटोनिम का मतलब होता है विलोम निकालना, नोवेल होता है नया, फ्रेश नहीं होगा, न्यू नहीं होगा, ओरिजिनल नहीं होगा, इसका आंसर हो जाएगा ओल्ड। सिंपल क्वेश्चन था दोस्तों, सिंपल क्वेश्चन भी तो SSC में आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, शायद कुछ और नए वर्ड सीखने को मिले हैं आपको। ये एक और प्रश्न आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है, देखें इसका क्या आंसर देते हैं। बहुत ही सिंपल एक क्वेश्चन मैं एक और लेके आया हूं। द्रिजा नाग डी कह रहे हैं, मुझे नहीं पता कौन से क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं। सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल आंसर चाहता हूं और नए कुछ वर्ड्स इस बहाने आप सीख पाएंगे। अगर आप सीखना चाहें तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पर हैं, जल्दी से बताएं। नोवेल एंटोनिम ट्रेडिशनल ओल्ड, बिल्कुल चंदन कुमार का परफेक्ट आंसर है। दोस्तों अगर अभी तक भी आपने शेयर नहीं किया है तो जरूर शेयर करिए, आगे से आगे शेयर करते रहिए। यही लिंक है और यही लिंक आपको चाहिए थी। मैं लिंक आप तक पहुंचा पाया हूं, नीचे शेयर का एक ऑप्शन होता है, जल्दी से शेयर कर लें। 50 का सी, भोपाल राणा का सी, पारुल का ए, श्रेया श्रेया शायाना के का सी, सी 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 सी, दनादन आप लोग आंसर दे रहे हैं। सिंपल सा क्वेश्चन लगा मुझे, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। देखिए सिंपल क्वेश्चन भी होने चाहिए, टफ क्वेश्चन भी आने चाहिए। कुल मिला के हमें किसी प्रकार के क्वेश्चन में टफ तकलीफ नहीं आनी चाहिए। मैं आपको इन वर्ड्स के मीनिंग भी ले चलता हूं दोस्तों। अर्बन का मतलब होता है रिलेटिंग टू टाउन, हिंदी में इसे कहते हैं शहरी। और रूरल का मतलब होता है ग्रामीण। मॉडर्न का मतलब होता है एकदम नया, रिलेटिंग टू प्रेजेंट, जिसे हम नया कह सकते हैं। मॉडर्न का मतलब एकदम जो नया ताजा आया है, जो आधुनिक है। मॉडर्न यानी आधुनिक और एंशिएंट यानी प्राचीन, तो मॉडर्न यानी आधुनिक नया। एलियन का मतलब है फॉरेन कंट्री का है, फॉरेन वर्ल्ड का भी हो सकता है। कुल मिला के जो अपना नहीं है वो एलियन है, यानी स्ट्रेंजर है, यानी अपना नहीं है। और कैजुअल का मतलब रिलैक्स्ड, अनकंसर्न, जिसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो अभी देखिएगा, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, आपको निकालना था एंटोनिम यहाँ पे, यानी विलोम शब्द। और अर्बन होता है शहरी और रूरल होता है ग्रामीण। एलियन होता है जो अपना नहीं है, देश किसी और देश का है। मॉडर्न यानी आधुनिक और कैजुअल यानी रिलैक्स, बहुत ही अनकंसर्न, जिसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बिल्कुल कैजुअल है। तो इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नरपत सिंह कुछ कह रहे हैं, एक बार आवाज जरा चेक करें, माइक एक बार जरा चेक करें। अनिल गर्ग कह रहे हैं कि बहुत अच्छे टीचर हैं, धन्यवाद है अनिल गर्ग अगर आप ऐसा कहते हैं। और कुछ नए वर्ड्स आपके लिए दोस्तों, मैं ये चाहता हूं कि इसी बहाने से, इन्हीं वर्ड्स के माध्यम से आपकी अंग्रेजी अच्छी हो जाए। दो तीन आसान क्वेश्चन होने के बाद एक थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, देखें इसका आंसर कौन देता है। आ, मैं ये चाहता था आगे से आगे लोगों को शेयर करें दोस्तों, जितना ज्यादा आप शेयर करेंगे उतना आनंद आएगा। बहुत ही प्यारी एक क्लास चल रही है, कहीं भी मिस नहीं करना है आपको। बहुत इस प्यारी सी कक्षा में अगर आप मिस कर रहे हैं तो आप बहुत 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 बड़ी गलती कर रहे हैं। मैं चाहूंगा कि कोई भी विद्यार्थी मिस ना करे। रंजन कुमार का कहना है कि साउंड में कुछ प्रॉब्लम है, एक बार साउंड चेक करें। वैशाली वर्मा कह रही है कि परफेक्ट साउंड है। पीयूष वर्मा ने आंसर भी दे दिया है चीयरफुल का।
जल्दी से आगे से आगे लोगों को शेयर करें दोस्तों। अगर शेयर नहीं किया तो फिर क्या किया दोस्तों। मैं ये चाहूंगा आप लोगों से, एक छोटी सी गुजारिश है, आगे से आगे। आ, लड्डो कुमहता ने भी कहा है, बहुत सारे लोग आंसर दे रहे हैं। अनिल कह रहे हैं परफेक्ट साउंड है। मुझे लग रहा है कि कुछ जगह पे परफेक्ट साउंड आ रहा है और कुछ जगह पे नहीं। इसका मतलब है एक बार आप अपने लेवल पे, आप जहां पे भी हैं, अच्छे से चेक करें, हो सकता है कुछ गड़बड़ हो। बहुत अच्छा एक क्वेश्चन आपके सामने है, मतलब डेफिनेटली बहुत ही बहुत ही शानदार एक क्वेश्चन है। अभी ये नए वर्ड्स भी आपको सिखाऊंगा। आगे से आगे शेयर जरूर करें दोस्तों, शेयर करने में कंजूसी ना रखें। मुझे आपसे वैसे भी कुछ नहीं चाहिए दूसरा, सब ओके है सर, ऐसा तन्मय कह रहे हैं। SSC के लाने कुछ प्रिपरेशन कर देना। आ, क्या कह रहे हैं मुझे नहीं पता। प्रिपरेशन तो डेफिनेटली करनी है विकास, सभी को करनी है। और ये जो प्रिपरेशन है ये एक बहुत ही बढ़िया माध्यम हमने ढूंढा है। जब ये 500 क्वेश्चन आपके हो जाएंगे ना, कोई अलार्म क्लॉक जैसी आवाज आ रही है, वर्ल्ड बेस्ट इंग्लिश टीचर चंद, चंदन ऐसा कह रहे हैं, अभी सही हो गया साउंड। ओके पीयूष ने कहा है सही हो गया है, थैंक यू पीयूष वर्मा अगर आप ऐसा कहते हैं तो। ओके चलिए मैं लिए चलता हूं इस क्वेश्चन पे। तो इस क्वेश्चन पे आ, शेयर कर दिया पीयूष वर्मा, बहुत बहुत धन्यवाद है आपका, आपका ढेर सारा अभिवादन अभिनंदन करता हूं मैं। डोलफुल दोस्तों देखिएगा, डोलफुल जो शब्द है ना उसका मीनिंग होता है फुल ऑफ ग्रीफ। ग्रीफ का मतलब होता है दुख, दुख यानी बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा दुख, उसे कहते हैं डोलफुल, यानी बहुत ज्यादा परेशान है कोई, दुख से ग्रसित है कोई, उसे कहते हैं डोलफुल। अब हमारे पास जो नए चार वर्ड थे दोस्तों, एग्रेसिव, टेंडिंग टुवर्ड और एग्जिबिटिंग एग्रेशन, बहुत ज्यादा मतलब उत्साहपूर्ण होना, एग्रेशन में होना, अति तेज होना, बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो जाने को कहते हैं एग्रेसिव। चीयरफुल यानी फुल ऑफ गुड स्पिरिट्स, बहुत ही ज्यादा खुश होना, बहुत ही ज्यादा मुस्कुराते रहना, चीयरफुल रहना, लाइवली रहना, हमेशा अच्छी अच्छी खुशी की बात बिखेरने को कहते हैं चीयरफुल। टायर्ड का मतलब होता है थका हुआ, drained of strength and energy. दोस्तों ड्रेन्ड एक बहुत अच्छा वर्ड आपके लिए आया है। ड्रेन हो जाना यानी बहुत चीजों का बह जाना, ड्रेनिंग हो जाना। मुझे पीयूष ने लिंक भेजा है, क्या बात है, थैंक यू आव्या आहिर। आ, बिल्कुल बहुत सारे लोगों ने शेयर किया, मजा ही आ जाएगा आगे से आगे शेयर जब आप करेंगे। तो दोस्तों ड्रेन ऑफ स्ट्रेंथ का मतलब होता है बहुत ज्यादा एनर्जी ड्रेन हो जाना, थक जाना, टायर्ड वैसे वर्ड सुना होगा आपने, थक जाना। इन्वॉल्व का मतलब है साथ में लग जाना, एक्टिवली पार्टिसिपेटिंग इन समथिंग, कोई चीज में एक्टिव पार्टिसिपेशन करना। तो डेफिनेटली दोस्तों ये जो चार वर्ड्स हैं, एग्रेसिव होना, चीयरफुल होना, टायर्ड होना, इन्वॉल्व होना, इन वर्ड्स के मीनिंग अगर आपको समझ आ गए हैं तो दोस्तों डोलफुल का मतलब होता है थका हुआ। और मुझे क्या चाहिए, अप्रोप्रिएट एंटोनिम। एंटोनिम का मतलब होता है कि हमें किसी प्रकार से उसका विलोम शब्द चाहिए, और विलोम शब्द जो है वो डोलफुल यानी कि बहुत ज्यादा दुखी के लिए हमें बहुत ज्यादा सुखी, बहुत ज्यादा खुश, हंसता हुआ नूरानी चेहरा जिसे हम कहते हैं, चीयरफुल चाहिए। चलो सही है, आ गई तो तुम भी शेयर कर देना और डेली रहना इस टाइम क्लास में। बिल्कुल धन्यवाद है पीयूष वर्मा। आ, क्लास का पता नहीं चलता है, मैं आपको अभी बता देता हूं, आ, सभी लोगों को। दोस्तों हमारी क्लास डेली लगती है सेवन पी एम और एट पी एम को। कल संडे रहेगा, कल संडे को हमारी क्लास नहीं होगी। तो दोस्तों सेवन पी एम और एट पी एम बता दूं आपको कैसी क्लास रहेगी। हमारे पास एक तो रहता है मंडे, मंडे के बाद आता है वेडनेसडे और वेडनेसडे के बाद आता है फ्राइडे। दोस्तों इन दिनों तक सेवन ए एम जो हमारी क्लास रहती है, यहां पे रहता है दोस्तों रीज, अ, मैथ्स आपके लिए, क्वांट कह सकते हैं, मैथ्स कह सकते हैं, और यहां रहता है आपका क्वांट के साथ रीजनिंग। फिर मैं बात करता हूं दोस्तों, आता है ट्यूसडे, ट्यूसडे के बाद आता है थर्सडे और थर्सडे के बाद आज आया सैटरडे। तो यहां आप जीके यानी कि general knowledge, general awareness, general studies पढ़ते हैं और इंग्लिश की क्लास रहती है। जिनको सी को भी मेरा टाइमिंग चाहिए था वो बता दिया है। संडे को रहती है हॉलिडे और मंडे से रहता है। अब तो जल्दी जल्दी करना है रिवीजन सर, क्योंकि पेपर आ गए हैं पास। बिल्कुल सही है, तो मजा ही आ जाएगा दोस्तों, मजा ही आ जाएगा। आगे से आगे शेयर करें, चैट क्लोज कर फुल स्क्रीन पर देखो वीडियो। क्या बात है, धन्यवाद। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और बढ़िया सा क्वेश्चन और एक और बढ़िया से वर्ड्स। मैं चाहूंगा ये शायद आपके आखिरी वर्ड्स होंगे, फिर और कुछ नए प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। तो ये आखिरी सेट ऑफ वर्ड्स हैं। आगे से आगे अगर अभी तक शेयर नहीं किया है दोस्तों तो फिर आपने आज क्लास में क्या किया। शेयर करते जाएं, मजा ही आ जाएगा। सर्वेश चौधरी, एसपी बख्शी की बुक आगे नहीं पढ़ाएंगे क्या? क्यों नहीं पढ़ाएंगे? लगातार पढ़ा रहे हैं भैया, लगातार पढ़ा रहे हैं। सर अभी दो तीन दिन से तो नहीं लग रही थी, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप वैशाली, क्लास नहीं लग पा रही थी। सर्वेश मेरी क्लास लगातार चल रही है, हमारी यूट्यूब पे बराबर चैनल पे सारे के सारे वीडियोस अपलोड हो रहे हैं। एवरीडे मॉर्निंग में दस बजे वीडियो होता है एसपी बख्शी का। पीयूष वर्मा ने आंसर दे दिया है एक्साइटिंग, क्या बात है, धन्यवाद पीयूष वर्मा आपका। रेगुलर आप रहें, क्लास की शान बन जाएगी आपकी, मजा ही आ जाएगा अगर आप आते हैं तो। अभिनव डी कह रहे हैं बिल्कुल नरपत का सही कहना है, ज्यादा भीड़ भड़ाकों सु अच्छा तो है क्वालिटी स्टूडेंट। बिल्कुल सही कह रहे हो आप नरपत, हमारा भी यही कहना है। अफजल अली बिल्कुल फर्स्ट है आपका, और ये क्लास आपके लिए है दोस्तों। एक्साइटिंग आंसर दे रही हैं आव्या अहीर, भोपाल राणा डी कह रहे हैं, आजया घादे डी कह रहे हैं, वैशाली वर्मा डी कह रही हैं, निशा शर्मा आ चुकी हैं। और मेरा भी यही कहना दोस्तों, मैं आपको कई बार ऐसा कह चुका हूं कि बहुत सारी जगह, बहुत सारी क्लासेस में पता नहीं क्या एंटरटेनमेंट वो परोस रहे हैं। हमारे यहाँ शुद्ध क्लास है, सिर्फ पढ़ाई है, पढ़ाई के अलावा कुछ नहीं है। क्वेश्चन आपके सामने है और क्वेश्चन हम लोग करवा रहे हैं। अगर अच्छा लगता है तो जरूर कंटिन्यू करते रहिए, लगातार चलते रहिए। दोस्तों इन शब्दों के मीनिंग पे लिए चलता हूं आपको। दोस्तों यहाँ पे वर्ड्स के मीनिंग आपके लिए बिल्कुल स्क्रीन पर है। स्क्रीनशॉट आप रखिएगा हमेशा, कॉपी में लिख लीजिएगा, नोट करते रहिएगा, मजा ही आ जाएगा। Sir SP Bakshi series daily आ रही है आपकी, डेली देख रही हूं, आप भी देखें और आगे से आगे लोगों को बताएं। दोस्तों ऐसी सीरीज पूरे यूट्यूब पे नहीं मिलेगी आपको। मेरा प्रयास यह है कि बहुत अच्छे से अच्छा आपको डिलीवर करूं। ये वर्ड्स के बारे में बात कर ले दोस्तों। पहला वर्ड है आज का इन्फर्नल। इंटरनल नहीं है दोस्तों, इन्फर्नल। इन्फर्नल का मतलब है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ हेल और डेविल। हेल का मतलब हिंदी में होता है नर्क और डेविल का होता है शैतान। डेविल के लिए दो चार सिनोनिम हमें लिखने हैं अगर, तो एक सैटन लिख सकते हैं, एक डेमन लिख सकते हैं। जरा कॉपी में लिख दीजिएगा। सैटन और डेमन का मतलब होता है डेविल, डेविल का मतलब शैतान, जो प्रेत आत्मा है। मोहित एयरफोर्स वाले, क्या बात है, नमस्ते, आप कहाँ थे अभी तक? योगांशी शर्मा आ चुके सर, थोड़ा फास्ट कराइए प्लीज। बिल्कुल पीयूष वर्मा, डेफिनेटली हम लोग फास्ट करेंगे। यहाँ पे डेविल के लिए वर्ड मैंने आपको सिनोनिम बताया सैटन और demon, D E M O N S A T A N, जो भी लिखना चाहें लिख दें। इसका example, let us preserve the sacred fire. पवित्र, सेक्रेड का मतलब है होली, एच ओ एल वाई। एक तो होली आने वाली है उसकी बात नहीं कर रहा हूं, ये होली का मतलब पवित्र। सो पवित्र फायर को रख दो for the moment of struggle with the infernal powers. कहना चाह रहा है कि भैया ये जो पवित्र आग है इसको संभाल के रखते हैं और कोशिश ये करें कि संभाल के रखें, क्योंकि जैसे ही इन्फर्नल पावर्स आएंगी, शैतानी आत्माएं आएंगी, बुरी आत्माएं आएंगी, बुरी पावर्स आएंगी, उसके खिलाफ चाहिएंगी। You are doing great job. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं कोशिश कर रहा हूं कि बेस्ट बेस्ट देता हूं, आप बस आगे से आगे शेयर करते चलें। डेविलिश का मतलब ये होता है लाइक और अप्रोप्रिएट टू अ डेविल और एविल एंड क्रुएलिटी। क्रुएलिटी एक और नया वर्ड दोस्तों, जितने नए वर्ड्स आपको मिलते हैं ना, कॉपी में नोट करके रखिए। जैसे मैंने आपको डेविल वर्ड बताया था, उसके लिए सैटन और डेमन बताया था। क्रुएलिटी वर्ड सुना होगा, निर्दयपन, निर्दयता जो है उसे कहते हैं। डैमेजिंग का मतलब होता है कॉजिंग फिजिकल डैमेज, यानी कि बहुत ज्यादा डैमेज पहुंचाना, डैमेजिंग उसके लिए वर्ड बना है। एक्साइटिंग का मतलब होता है ग्रेट एंथुजियाज्म, बहुत ज्यादा उत्साह और ईगरनेस आ जाए। तो वर्ड वापस देखते हैं दोस्तों, हमारा है इन्फर्नल। इन्फर्नल का मतलब है हेल या डेविल या एविल, यानी बहुत ही गंदी चीजें। बिल्कुल सही कहा निशा शर्मा ने। एक और बहुत अच्छा सिनोनिम बताया है, आ, होली पायस, होली का एक सिनोनिम बताया इन्होंने पायस। तो दोस्तों इसका जो फारदेस्ट चाहिए या ऑपोजिट चाहिए, या तो वो दूर दूर तक ना हो उसके जैसा कोई, या फिर ऑपोजिट हो। वो बिल्कुल सही कहा कई लोगों ने, एक्साइटिंग होगा, क्योंकि ये तीनों वर्ड हेटफुल यानी बहुत ज्यादा हेट्रेड करने वाला, घृणा करने वाला, डैमेज करने वाला, और डेविलिश भी बहुत ही ज्यादा डेमन या डेविल या फिर शैतानी। तो एक ही वर्ड है जो उल्टा है इसका, एक्साइटिंग बहुत ज्यादा, एंथुजियाज्म यानी एनर्जी भरने वाला, इन्फर्नल बिल्कुल सही है, इन्फर्नो यानी देखती हुई आग, बिल्कुल एक, आ, एक किताब भी है ये, अगर बुक के बारे में अगर आपसे पूछा जाए तो एक किताब भी है इन्फर्नो, जो कि बहुत ही फेमस राइटर ने लिखी है। मैं चाहता हूं कि अगर आप में से किसी को उस ऑथर का नाम पता है तो अभी के अभी कमेंट बॉक्स में लिखें। इन्फर्नो एक बहुत ही फेमस राइटर, बहुत ही फेमस ऑथर की किताब है। लेट्स सी कितने लोगों को पता है इन्फर्नो के ऑथर का नाम। चलिए वो आप लिखें जब तक मैं आगे चलता हूं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी वैसा ही है, कुछ और आपके लिए लेके आए हैं वर्ड्स दोस्तों, वर्ड्स ही वर्ड्स हैं आज तो मजा ही आ रहा है मुझे। सर दिस वाले वर्ड आने वाले हैं क्या एग्जाम में? बिल्कुल सूरज कुमार, इसी तरह के एग्जाम में वर्ड्स आते हैं। जितने ज्यादा वर्ड्स याद रखेंगे उतना बढ़िया है, मजा ही आ जाएगा दोस्तों, जितने ज्यादा वर्ड्स रखेंगे उतने। इन्फर्नो के ऑथर का नाम अभी तक कोई नहीं बता पाया है। डैन ब्राउन, क्या बात है पीयूष वर्मा, धन्यवाद है आपका। मुझे लगता है कि आपके आने से क्लास एक्साइटिंग हो गई है। डैन ब्राउन जो कि बहुत बड़े ऑथर हैं, दा विंची कोड आपने सुना था, तरुण पाराशर बिल्कुल गलत आंसर दे रहे हैं, चंदन कुमार का सही है। दा विंची कोड एक बहुत ही फेमस किताब है उनकी, एंजल्स एंड डीमंस बहुत अच्छी किताब है उनकी, एंजल्स एंड डीमंस कॉपी में लिख दें, इन्फर्नो भी लिख दें और दा विंची कोड भी लिख दें। डिसेप्टिव पॉइंट्स वगैरह तो दो तीन है, बट अभी जो है बिल्कुल ये वर्ड लिख दें। प्लम्प आपने आंसर दिया है, देखते हैं और कितने लोग क्या आंसर देना चाह रहे हैं। जल्दी से आंसर दीजिए। चंदन कुमार, डैन ब्राउन बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। अभिनव ने ए ए ए बहुत सारे दे दिए हैं। मोहित एयरफोर्स वाला डैन ब्राउन कह रहे हैं बिल्कुल सही है। जल्दी से आंसर दें, मैं बहुत ज्यादा समय नहीं दूंगा। जैसा कि पीयूष वर्मा ने कहा है कि हमें क्लास को और थोड़ा फास्ट करना चाहिए, तो जो भी लोग मेरे साथ जुड़े हैं जल्दी से आंसर दे दीजिए। सर इस देर में गूगल कर बता दी, क्या बात है। अरे तो नरपत सिंह कोई दिक्कत नहीं है, एटलीस्ट गूगल से तो पता चला ना अपने को कुछ नया। दोस्तों इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आप गूगल से आंसर बता रहे हैं कि नहीं, इंपॉर्टेंट ये है कि कुछ नया सीख रहे हैं कि नहीं। दोस्तों नया सीखना हमेशा ही अच्छा रहता है, ये मुझे ध्यान रखना है आपको। जल्दी से जल्दी से जल्दी से, निशा ने डी दिया है, ईशा कल्ला ने ए दिया है। Okay very good, Dan Brown का चंदन कुमार ने पढ़ा है, मुझे लगता है फटाफट से आंसर देना चाहिए हमें।
आज का पहला वर्ड नहीं, आज का पहला नहीं, इस प्रश्न का पहला वर्ड अगर मैं कहूं गाउन्स। दोस्तों गाउन्स का मतलब होता है बहुत ही पतला, दुबला, लीन। मैं आपको लिए चलता हूं सीधा इनके वर्ड्स के मीनिंग पे, तो आप देख सकते हैं लीन एंड हैगार्ड, यानी एक पर्सन जो है बहुत ही ज्यादा पतला दुबला अगर है उसके लिए वर्ड आता है गाउन्स। दोस्तों प्लम्प आता है मोटे के लिए, having a full rounded shape, fat यानी मोटा, प्लम्प यानी चब्बी। कई सारे लोग मुझे भी कहते हैं मोटा, प्लम्प ही होना चाहिए, पीयूष वर्मा ने ऐसा कहा है। अभी देखते हैं दोस्तों। सो प्लम्प कह रहा है कि बहुत ही मोटा फुल राउंडेड शेप होना, फैट होना या चब्बी होना। चब्बी चब्बी वर्ड सुना होगा, बहुत ही ज्यादा चर्बी वाला, ऐसे याद कर सकते हैं। बेंट का मतलब है शार्पली कर्व्ड और हैविंग एन एंगल, यानी इस तरह से मुड़ा हुआ। कोई चीज अगर मुड़ी हुई है, आपकी चीज अगर मुड़ी हुई है तो यहां पे बेंट है। लीन यानी स्लिम और थिन या ट्रिम्स, लीन यानी बहुत ही पतला। लीन के लिए चाहे रास्ता कोई भी हो, बिल्कुल कुछ नया सीखना है। क्या बात कही है, बिल्कुल सही कहा है, नया तो सीखना ही दोस्तों, नए वर्ड्स आप लोग सीख रहे हैं। L E A N lean, दोस्तों लीन के दोनों मतलब बता रहा हूं आपको। लीन का एक मतलब तो हो गया स्लिम एंड ट्रिम, और एज अ वर्ब लीन का मतलब होता है झुकना। लीन का मतलब होता है किसी के सहारे झुकना। लीन का मतलब होता है सहारे से झुकना, lean against the wall, wall के सहारे झुकना। तो लीन का मतलब दोनों चीजें बता दी मैंने आपको कि एक लीन का मतलब हो गया स्लिम और थिन, दूसरा मतलब हो गया किसी के सहारे झुकना। तो गॉन्ट यानी पतला होता है, और मुझे चाहिए था ऑपोजिट या फारदेस्ट। प्लम्प यानी होता है मोटा, ओल्ड पुराना हो चुका है, बेंड यानी झुका हुआ, मुड़ा हुआ, लीन यानी पतला। तो दोस्तों हमें चाहिए प्लम्प। अगर सिनोनिम पूछता तो लीन हो जाता, एंटोनिम पूछा है, यही हमारा आंसर है क्योंकि एंटोनिम हमसे पूछा है। मजा ही आ रहा है दोस्तों मुझे तो आप लोगों के साथ, आपको भी अगर मजा आ रहा है तो आगे से आगे शेयर करें। प्रश्न ही बदल दिया हमने, हमने कहा कि भैया अब बहुत सारे वर्ड्स हो गए हैं, कुछ नया आपके लिए लेके आए। आपकी स्क्रीन पर एकदम फुल स्क्रीन पर है, एक नया क्वेश्चन है। चलिए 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 फटाफट, क्या बात है पीयूष वर्मा, धन्यवाद है आप सभी का। आप सभी से एक ही गुजारिश है, आगे से आगे शेयर करते चलें। मेरी प्र, मेरा प्रयास यह है कि कुछ नया कुछ एक्साइटिंग हम सीखेंगे हर बार। सिनोनिम बता दिया, क्या बात है, बोथ समीर एंड रवि, एक आंसर आया है हमारे पास, जल्दी से आंसर दें। पीयूष वर्मा ने बी कह दिया है, क्या बात है, क्या बात है। मैं चाहूंगा आप सभी लोग पीयूष वर्मा की तरह थोड़े फास्ट रहें, मजा ही आ जाएगा दोस्तों, मजा ही आ जाएगा।
हनी चंचल हमारे साथ में हैं और हनी चंचल फिटनेस फ्रीक बी कह रहे हैं, वैशाली वर्मा बी कह रही हैं, अभिनव बी कह रहे हैं, नरपत ने बी दे दिया है। pdf मिल सकता है, ऋषभ दुबे को pdf चाहिए। दोस्तों बस यही चाहूंगा आप लोगों का कहना कि आप ज़रूर एक बार देखें, बहुत अच्छे कुछ क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेके आया हूं। आगे से आगे जब तक शेयर नहीं करेंगे तब तक मज़ा नहीं आएगा मुझे। शेयर करना है दोस्तों, आगे से आगे शेयर करना है कुछ नया। Hello sir, I have pre final tomorrow on unit 137। बधाई हो आपको, कॉन्ग्रेचुलेशंस भी हैं, ऑल द बेस्ट भी है आप सभी को। Can you help me out? मुझे एक्चुअली ये नहीं पता चल रहा है कि ये 137 यूनिट कौन सा है। अ, अरविंद आरा वीडियो कुछ कह रहे हैं, मुझे नहीं पता। अ, मेरे लैपटॉप की बैटरी लो हो गई है। पीयूष वर्मा आप नहीं जाएंगे? आ, ठीक है, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। आ, बहुत सारे लोगों ने आंसर दिया है। अगर बैटरी लो हो गई तो चार्ज पे कर दें। चलिए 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 देखें दोस्तों हम क्या कहना चाह रहे हैं। Both Sameer as well as Ravi are determined to crack this examination. जो समीर और रवि हैं दोनों के दोनों डिटरमाइंड है, यानी बहुत ज्यादा, अ, आश्वस्त हैं, बहुत ज्यादा दृढ़ निश्चित हैं कि वो, अ, इस एग्जाम को क्रैक कर ही लेंगे। और यहां पे एक नियम बताना चाहूंगा, नोट कर लें दोस्तों आप लोग। मुझे अगर बोथ शब्द के साथ प्रयोग करना है तो केवल दो ही चीजें हैं मेरे पास, या तो मैं एंड लगाऊंगा, नहीं तो मैं कुछ नहीं लगाऊंगा। ये मुझे ध्यान रहे कि और या एज वेल एज या फिर यूं कह दूं तो बट या हाउएवर, ऐसा कोई भी शब्द जो है हमारे साथ नहीं लगेगा। ये ध्यान रहे कि ऐसा कोई शब्द हमारे साथ नहीं लगेगा। बोथ के साथ या तो मुझे एंड चाहिए, नहीं तो कुछ भी नहीं चाहिए। वापस से सुन लें, बोथ के साथ या तो एंड चाहिए, नहीं तो कुछ भी नहीं चाहिए। तो एक बात समझिएगा, मैं, अ, पिछले क्वेश्चन में लिए चलता हूं, बोथ के साथ मुझे एंड चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। अब मुझे ये बताइए दोस्तों, एक सेंटेंस ऐसा कोई बताइए जिसमें बोथ का प्रयोग किया है लेकिन एंड नहीं आया है। क्या ऐसा कोई सेंटेंस आप बना सकते हैं मेरे साथ? बोथ आया है लेकिन एंड नहीं आया है। वापस सुनिए, मैंने आपको कहा कि भैया बोथ के साथ या तो एंड आएगा, नहीं तो कुछ भी नहीं आएगा। ये कुछ भी नहीं कब आएगा? एक सेंटेंस बना लीजिए जल्दी से। Uh, sir it is unit 1, unit 3 and unit 7. Great. Uh, okay, SSC 10th board है, लेकिन आपका यूनिट मुझे नहीं पता है। I am really sorry. Uh, कौन सा बोर्ड है ये भी नहीं मुझे, मुझे पता है। S D R C seven live. Both plus and बता दिया है। आप में से कोई भी विद्यार्थी अभी के अभी कोई स्टेटमेंट ऐसा लिख दे, कोई वाक्य ऐसा लिख दे जिसमें बोथ आ रहा है लेकिन आगे एंड नहीं आ रहा है।
जल्दी से बता दें, मुझे आगे बढ़ना है अगले क्वेश्चन के लिए। बोथ के साथ एंड आ रहा है, लेकिन both the students are studying. Very good Kapil Sharma, धन्यवाद है आपका। Both the boys, both the girls, both of them, both of you, both the students are studying. क्या बात है, बिल्कुल सर नमस्ते। तुषार रॉकिंग आपको भी नमस्ते है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, लेट अस सी इसका क्या आंसर देते हैं आप लोग। क्वेश्चन अगला आपकी स्क्रीन पर है, मैं भी आपके साथ जुड़ा हुआ हूं। सर मुझे एक्टर बनना है। तुषार क्या बात है, आपको अगर एक्टर बनना है तो तुषार कपूर जैसा बनना है या अमिताभ बच्चन जैसा बनना है, ये भी बता दें आप। बिल्कुल रॉकिंग आप बने। बोथ आर रॉन्ग, नरपत सिंह कैसा कह रहे हैं, नो बोथ आर रॉन्ग, मुझे नहीं समझ आ रहा। अच्छा बोथ आर रॉन्ग, तुम दोनों ही गलत थे, क्या बात है। तेलंगाना SSC बोर्ड के लिए mister Sohan, I am really sorry, मैं उसके लिए बहुत कुछ नहीं बता पाऊंगा क्योंकि uh, मैं ये जानना, मतलब मैं एक्चुअली तेलंगाना SSC बोर्ड के बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं रखता हूँ। uh, क्या बात है, पीयूष वर्मा अभी तक जुड़े हैं हमारे साथ, सी बता रहे हैं। मोहित एयरफोर्स बिल्कुल सही कह रहे हैं। तुषार कपूर बनना चाह रहे हैं, Tushar rocking D for you dance, तो आप जरूर उनके जैसा बने। हमारी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं, मंगल कामनाएं कि आप डांस भी अच्छा करें, आप बहुत अच्छे एक्टर बने और उस एक्टर बनने के बाद जरूर हमसे मिलें तो मजा आ जाएगा मुझे। काजल, काजल ने सी दिया है, सी बहुत सारे लोगों का आंसर आ रहा है। आ, क्या बात है, लगेज में एस हटा दो, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप सर, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, बिल्कुल धन्यवाद है। मेरा कोशिश, मेरा प्रयास रहता है कि अच्छे से अच्छा पढ़ाया जाए, अच्छे से अच्छी स्टडीज आपको दी जाए। चलिए तो यहाँ पे हम लिए चलते हैं। By the time I reach the station, दोस्तों कभी भी शुरुआत में बाय द टाइम ऐसा कुछ आ जाता है। बाय द टाइम का मतलब है उस समय तक, बाय द टाइम का मतलब है उस समय तक, किस समय तक? आई रीच द स्टेशन, जब मैं स्टेशन पहुंचा उस समय तक क्या हुआ था? आई वॉज एग्जॉस्टेड। अभी कुछ देर पहले एक वर्ड हमने पढ़ा था टायर्ड, ये टायर्ड का सिनोनिम हो सकता है एग्जॉस्टेड, यानी ड्रेन्ड ऑफ एनर्जी, बहुत ज्यादा एनर्जी जो है वो जा चुकी थी, बहुत ज्यादा एनर्जी ड्रेन हो चुकी थी। चलिए तो हम बता दें आपको कि ये कह रहा है when I reach I was exhausted, tired हो चुका था, बट अनफॉर्चुनेटली, लेकिन दुर्भाग्यवश क्या हुआ, देयर वाज नो पोर्टर। क्या प्रॉब्लम हुई? पोर्टर नहीं था, जिसे हिंदी में अपन कूली कहते हैं। वैसे तो अंग्रेजी का शब्द है कूली, कूली नंबर वन अभी पीछे कुछ टाइम पहले आई भी थी। सो ये कहना चाह रहा है कि कूली नहीं था वहां, पोर्टर नहीं था स्टेशन पे। I had to carry all my luggage. पहली चीज, बहुत महत्वपूर्ण चीज, लगेज में कभी भी एस नहीं आता है, याद कर लीजिए, लगेज में एस नहीं आता है, लगेज शब्द का प्लूरल नहीं होता है।
आपके पास चार हैंड बैगेज हैं, चार सूटकेस है, वो भी आपका लगेज है। आपके पास दस हैंड बैगेजेस हैं, दस सूटकेस है, वो भी आपका लगेज है। लगेज का प्लूरल नहीं करना होता है, याद रखिए, लगेज का प्लूरल नहीं करना होता है। तो जब लगेज का प्लूरल नहीं होता है तो ये तो कैंसिल ही हो गए। ऑल बाय लगेज माई सेल्फ, स्वयं ही उठाने पड़े मुझे। क्यों? क्योंकि वहां कोई पोर्टर नहीं था। पोर्टर नहीं था मतलब कौन नहीं था वहां पे? कूली नहीं था भाई। मैं थक चुका था और दुर्भाग्यवश मेरे पास कूली भी नहीं था। तो मुझे सर समझ नहीं आ रहा है, क्या चीज समझ नहीं आ रहा है जरा ये भी बताएं। मैंने आपको यहां तक ये बताया है कि आपको एक्चुअली क्या करना है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट। सेंटेंस इंप्रूवमेंट का मतलब है ये जो अंडरलाइन वाला पार्ट है उसका सही कैसे होगा वो बताना है आपको। तो जो मैं बता रहा हूं आप मेरी बात को समझिए। ये कहना चाह रहा है कि जब तक मैं स्टेशन पहुंचा वहां पे थक चुका था, मैं बहुत ज्यादा एग्जॉस्ट हो चुका था और दुर्भाग्यवश वहां कोई कूली नहीं था, मुझे मेरे लगेज खुद उठाने पड़े। लगेज शब्द का बहुवचन नहीं होता है, लिख दें अपनी कॉपी में। लगेज सिंगुलर भी लगेज है और प्लूरल भी लगेज ही है। लगेज का प्लूरल होता ही नहीं है, और होता ही नहीं है that means हमें लगेजेस तो करना ही नहीं है। और लगेज माई सेल्फ यानी अब जब कोई भी नहीं था तो मुझे स्वयं को उठाना पड़ा। लगेज खुद में प्लूरल होता है, इसका एस लगाकर प्लूरल नहीं बनाया जाता है। बिल्कुल सही काम हुई एयरफोर्स ने। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आपको बताना है इस बार बहुत सिंपल सा। SSC में क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों, बहुत ज्यादा नहीं, एक दो बार और। एसडी सोहन जो लाइव है हमारे साथ तेलंगाना से, मैं बता दूं आपको मिस्टर सोहन, हम हर दिन लाइव आते हैं संडे को मिस करके, संडे को छोड़ के एवरी डे इवनिंग में सात से नौ, एवरी डे वीक डेज में सात से नौ आते हैं, संडे को नहीं आते हैं बस। तो जब भी आप जुड़ना चाहें बस यूट्यूब ऑन करें, हमारे चैनल पे आएं। जब भी तक अगर कोई भी आ, बिल्कुल एक बार फर्नीचर वेजिटेबल और हेयर का सिंगुलर प्लूरल भी बता दिया जाए। अभी कल कपिल शर्मा कुछ देर में बता देते हैं आपको। पारुल कुमारी ने बी दिया है, निशा ने बी दिया है, बैंड ऑफ कहा है, पारुल कुमारी बी कह रहे हैं, अजय मीणा ने ए दिया है। दोस्तों आगे से आगे शेयर करें, जितने आगे लोगों को बता सकें बता दें, पहुंचा दें। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ब्यूटीफुल एक क्लास आप लोगों के लिए है। मोनिका यादव ने बी कहा है और मेरी आवाज शायद अब बहुत अच्छे से क्लियर आ रही होगी, ऐसा मैं मानता हूं। आदित्य अहिर ने आंसर हेलो दिया है। हेलो हेलो आंसर कैसे दिया है बताइए। Hello Aditya, hello. Abhimanyu Dadhich B कह रही हैं, बी कह रहे हैं, तुषार बी कह रहे हैं, गुड जॉब सिंह, क्या बात है, नया नाम हमने देखा, गुड जॉब सिंह। चलिए सर आपका एसपी बख्शी का क्लास बहुत हेल्प कर रहा है, थैंक यू सुप्रिया। उसको लगातार पढ़ते रहें। हमारी एसपी बख्शी की क्लास केवल आप लोगों के लिए है। आगे से आगे शेयर करते रहें दोस्तों। अभी भी मैं देख रहा हूं 49 पीपल ही वॉच कर रहे हैं हमें। आगे से आगे लोगों को बताएं कि एक बहुत ही प्यारी क्लास सिर्फ और सिर्फ आपके लिए चल रही है। चलिए मैं लिए चलता हूं दोस्तों इस क्वेश्चन पे। बहुत सिंपल सा आप लोगों को पता है अच्छे से, म्यूजिशियन का या तो बैंड होता है या होता है म्यूजिशियन का ऑर्केस्ट्रा। कॉपी में लिख दीजिए दो बातें, या तो म्यूजिशियन का बैंड होता है या म्यूजिशियन का होता है ऑर्केस्ट्रा। दोस्तों वैसे SSC में बहुत कॉमनली कलेक्टिव नाउन के क्वेश्चंस नहीं आते हैं, बट यहां आ सकते हैं। कलेक्टिव नाउन का एक नियम जरूर अभी हम देखने वाले हैं, इसकी हिंदी बता देता हूं आपको। A band of musician is going to perform. Notice करने वाली बात क्या है दोस्तों, यहां इज लगाया गया है। म्यूजिशियंस बहुवचन होने के बाद भी उनका जो बैंड है वो सिंगुलर है। नोट कर लीजिएगा, म्यूजिशियन का बैंड जो है वो सिंगुलर है, ए भी लगा हुआ है। वो परफॉर्म करने जा रहा है कॉन्सर्ट में जो कि नवी मुंबई में न्यूयॉर्क में हेल्ड होने वाला है। न्यू ईयर के, न्यू ईयर के ईव पर। ईव को हिंदी में कहते हैं दोस्तों हम लोग, ईव को कहते हैं आ, पूर्व संध्या। नोट कर लें कॉपी में दोस्तों, इतनी सारी चीजें बता रहा हूं, आप बस नोट करते चले जाएं। ई वी ई, ईव जो है हमारा वो है, होता है पूर्व संध्या। जैसे क्रिसमस ईव, सुन लीजिए ध्यान से, क्रिसमस ईव, तो क्रिसमस ईव का मतलब होता है पूर्व संध्या, यानी कि 24 दिसंबर की रात्रि। न्यू ईयर ईव यानी कि 31 दिसंबर की रात्रि, पूर्व संध्या कहते हैं उसे। तो यहां पे हमने देखा म्यूजिशियन का एक तो होता है बैंड और म्यूजिशियन का होता है ऑर्केस्ट्रा। अब पहले तो एक बात बताता हूं आपको, कलेक्टिव नाउन हिंदी में कहते हैं उसे समूहवाचक संज्ञा, कलेक्टिव नाउन। दोस्तों ये कलेक्टिव नाउन सिंगुलर होती है। बैंड पबजी, क्या बात है, सुनिए ध्यान से मेरी बात को कि कलेक्टिव नाउन जो है, समूहवाचक संज्ञा जो है वो सिंगुलर होती है। अभी आपने नोटिस किया होगा हमने यहां पे इज का प्रयोग किया है, तो इज का प्रयोग किया है मतलब क्या है, ये सिंगुलर नाउन है। लेकिन एक दो सेंटेंस लिखता हूं, कॉपी में नोट कर लीजिए अभी के अभी। हम एक सेंटेंस बोल रहे हैं, the jury has given its verdict. ये कॉपी में लिख दें कृपया अभी के अभी, बहुत ही मजा आने वाला है दोस्तों। The jury was divided इन इट्स ओपिनियन, ये दोनों चीजें महत्वपूर्ण हैं, ये दोनों वाक्य महत्वपूर्ण हैं। कृपया अभी के अभी कॉपी में लिख दें, कृपया, मजा ही आने वाला है। इंग्लिश की पूरी देख रखिए एसपी बख्शी, मजा ही आ जाएगा। What is the secret of your energy? दोस्तों एनर्जी का केवल एक ही सीक्रेट है, नोट करना चाहें नोट कर लें। आप लोग मेरा सीक्रेट हैं। जिस एनर्जी से आप लोग आते हैं, बहुत सारा प्रेम और स्नेह बरसाते हैं, वही एनर्जी बस आप लोगों को देने का मन करता है। लगातार हम बने हुए हैं केवल आपके लिए, मजा ही आ जाएगा दोस्तों, मजा ही आ जाएगा। तो अब जल्दी से मैं एंड करूं, समय हो चला है हमारा। ज्यूरी ने अपना वर्डिक्ट सुना दिया है, ज्यूरी सिंगुलर है, उसके लिए इट्स आया है जो कि बिल्कुल सही है। वापस सुन लीजिए, ज्यूरी सिंगुलर है, इट्स आया है। वापस सुन लीजिए, ज्यूरी सिंगुलर है, इट्स आया है, हमेशा ध्यान रखिएगा। आगे की बात करते हैं दोस्तों, ज्यूरी यहां पे डिवाइड हो चुकी है। डिवाइड हो चुकी है का मतलब क्या है दोस्तों? डिवाइड हो चुकी है का इतना सा मीनिंग है कि मेरे पैसे दे दो। कौन आया था अभी? आ, ऊपर ऊपर ऊपर, I don't know, पता नहीं, राजीव रंजन को है। हम बात कर रहे थे ज्यूरी जो है डिवाइड हो चुकी है, डिवाइड हो चुकी है यानी बहुत ज्यादा डिवाइड हो चुकी है। जब भी कोई कलेक्टिव नाउन जो है वो डिवाइड हो जाता है तो उसे प्लूरल कंसिडर किया जाता है, यानी कि वॉज की जगह वर का प्रयोग होगा, इट्स की जगह देयर का प्रयोग होगा। कृपया जल्दी से देखें आप लोग। थैंक्स पीयूष वर्मा आपके आने के लिए चार्जर के साथ। मैं और भी बहुत सारी चीजें बता दूंगा, बट ये आज है दोस्तों, इट्स नहीं देयर आएगा। रोशन कुमार खत्री ने ऐसा बताया है। आ, आदित्य अहीर क्या कहना चाह रहे हैं नो पे, मुझे नहीं समझ आ रहा है। इट्स नहीं आएगा, बिल्कुल देयर आएगा, सही है। ये क्वेश्चन आज का आखिरी क्वेश्चन है, आपके लिए बहुत अच्छे से चीजें समझाई है मैंने। पहले वाले में ज्यूरी सिंगुलर है, उसके लिए इट्स का प्रयोग किया गया है। दूसरे वाले में ज्यूरी चूंकि डिवाइड हो चुकी है, किसी भी प्रकार का डिवीजन अगर शो हो जाता है, किसी भी प्रकार का अंतर अगर शो हो जाता है तो उसे प्लूरल कंसिडर किया जाता है, प्लूरल कंसिडर किया जाता है। इसलिए आपने नोटिस किया होगा वॉज का वर किया, इट्स का देयर किया। तो यहां पे आज की क्लास खत्म हो जाती है, कल फिर मिलेंगे, कल नहीं संडे है, मंडे को फिर मिलेंगे, जरूर मिलेंगे। हम भी आ गए हैं मयंक राज, लेकिन अब फैंटम कहां थे तुम इतने दिन। अब आज की कक्षा को यहां समाप्त करते हैं, अगली क्लास में फिर मिलेंगे। धन्यवाद है आप सभी का, thank you.
Please like, share.